हेलो फ्रेंड्स मैंश्टाडी91 चैनल से नितिन गुपता आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल में और आज के इस जियस्टोज की सीरीज में दोस्तों हम लोग बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक को कवर करने ज ठीक है और वैसे भी आप lot हमारी बात तो बहुत ज़्यायदा मानते उसलिए आम मुझे क्या पइसा नहीं करोगे ठीक है चलि आगे देखते हैं करेक कसमीर का सासक जो कसमीर का अकबर कहा जाता था ठीक है क्यों क्योंकि जिस तरह से भारत में अकबन ने अपनी विवस्थाएं बनाई थी उसी तरह से जैनुलाबदीन ने कसमीन में अपनी विवस्थाएं बना रखी थी अगला कोश्चन है कि प्रसासनिक और विवस्था यानि कुसासन के आधार पर डलहोजी जो की वायसराय था और इसी के सम्मिम सबसे पहले क्या चलाएगी थी ट्रेन चलाएगी थी ना याद ना करा डलहोजी ने किस राज्य को ब्रिटीस सामराज में मिला लिया था तो याद रखे दोस्तों इसने जो है अवद को कुसासन का रोप लगा कर अवद जो साम की तो दोस्तों याद रखे पहला और दूसरा जो आंगल मैसूर युद्ध था ये लड़ा गया था टीपू सुल्तान के पिता जो थे हैं हैदर अली के द्वारा और तीसरा और चौथा युद्ध था ठीक है ये दोनों लड़ाईयां लड़ी गए थी टीपू सुल्तान के द्वारा ठीक है तो यहाँ पर पूशरा है कि जो तृती आंगल मैसूर युद्ध था उसको रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने कौन सी संदी किया था तो याद रखे दोस्तों ये स्री रंग पटनम की सद्धिं किया था कौन सी संदी स्री रंग पटनम और टीपू सुल मुगल सासक था जिसके समय में ये सुतंतर हो गया तो मुहमद सार रंगीला के समय में दोस्तों ये सभी राज जो थे छोटे छोटे राज ये सभी सुतंतर हो गया और ये उसी का समय है जिसके समय में सबसे बड़ा युद्ध वा था 1749 में नादिर सान ने हमला किया था और उसने जब हमला किया उस समय जो है भारत का मुगल समराट कौन था मुहमत सार रंगीला ही था ठीक है और भारत पे उसने हमला किया और तक्तिय ताउज जो की साजहाने बनवाय था उसको भी उठा ले गया तेहां पर देखिए एंसर जो है मुहमत सार रंगीला होगा आगे है रणजी सिंग ने किस अस्थान पर अधिकार करने के बाद महाराजा की उपाधी धारड किया था तो याद रखें दोस्तों जब उन्होंने लाहोर विजे किया था उसके बाद उन्होंने महाराजा की उपाधी धारड किया था तो पूरा नामिंका था महाराजा रणजी सिंग अम्रिसर की संधीन के दोरा की गई सबसे महतपूर संधी है जो की की गई थे 1809 में दोस्तो याद रखेगा बहुत इंपोर्टेंट है आगे है निमलिकित में से किस भारतिय को राबर्ट क्लाइब ने भिहार का नायब दिवान नुक्त किया था तो याद रखे दोस्तो किसको किया था राजा सिताब राय को किया था ठीक है राजा सिताब राय को राबर्ट कलाइब जो था 1777 का जो प्लासी का युद्ध था उसको जीतने के बाद राजा सिताब राय को नायाब दिवान नुक्त किया कहां पर बिहार के लिए ठीक है तो य यहाँगे ने फासी भी दिलवा दिया था ठीक है तो याद रखेगा दूस्तों यहाँपर राइट एंसर क्या हो जाएगा आपका गुरू अरजुंद्यो आगे दूस्तों किस राज़ के सासक नवाब वजीर कहलाते थे ठीक है नवाब या वजीर कहा लाते थे तो याद रखे दोस्तो अवद के जो नवाब होते थे उनको नवाब या वजीर कहा जाता था आगे है तथा कथित कुसासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज के प्रसासन को अपने हाथों मे ले लिया तो मैसूर को लि या था उसी तरह से विलियम बैंटिक ने मैसूर को लिया था याद रखेंगे ना ? गल्ती मत करीगा आगे किस ने मुर्सिधाबाद की अस्थापना की तता उसे धाका के अस्थान पर बंगाल की राजधानी बनाया ? ठीक है ? मुरसीदाबाद तो अस्थापित किया था मुरसीद कुली खळन है अपने नाम पर ही मुरसीदाबाद की अस्थापित किया था और अपने राध्ाने को ढाका से ले के चला गया कहाँ पर मुरसीदाबाद ठीक है तो ये वाला right answer हो जाएगा आगे है किसी गुरु को बाकल बाकला द बाबा ठीक है नानी बाकला के बाबा कहा जाता था वो कौन से गुरु थे तो गुरु तेग बहादुर को ठीक है क्या का जाता था बाकला द बाबा का जाता था ये आपके लिए थोड़ा सा नया प्रस्न है ठीक क्योंकि इस तरह के प भारती सासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्यति से दूतावास असापित किया था तो ये काम किया था टीपू सुल्तान ने और इसने जो है अनिक विदेशी राजाओं के साथ अपना असंबन भी बनाया था तो दोनों कोशन याद रखें कि आधुनि नेपोलियन को किसको लिखा था पत्र नेपोलियन को पत्र लिखा था चलिए अगर भारत पर आकमड करने वाले किस इरानी सासक को इरान का नेपोलियन कहा जाता है तो इरान का नेपोलियन कहा जाता है नादिर साह को ठीक है नादिर साह ने भारत पर हमला कप किया सत्रह सो तो नादिर साफ का राइट एंसर हो जाएगा आगे दोस्तों निलकित में से किसने मीर कासीम तथा सुजाओद दौला के साथ मिलकर इस अंगरेजी इस इंडिया कमपनी पर युद्ध खोसित के और बाद में बकसर की युद्ध में अंगरेजों से पराजित हुआ तो उसका नाम क्या था दोस्तों सा आलमदूती यही तो था जिसने जो है मीर कासीम और सुजाओद दौला और सा आलमदूती यह दो लोग मिलकर तीनों लोग मिलकर लड़ रहे थे अब बकसर का युद्ध हुआ कब था यह सत्तरा सो चौशट में लड़ा गया था बकसर का टीपू सुल्तान के पिता हैदर अली ने काम किया था ठीक है टीपू सुल्तान के पिता हैदर अली ने डिंडी गुल में एक आधनिक सस्त्रागार के अस्थापना किया था और फ्रांसीसियों की मदद से किया था हैदर अली ने आगे दोस्तों किसकी समाधी के कारण नंदे गुरु द्वारा इसमें जो सतलज नदी था इसको सीमा माल लिया गया और सतलज का जो आपको सीदे फिदे कर लो कि जो पस्चिमी हिस्सा था या जो उत्तरी हिस्सा था वो आपका किसके पास चला गया लाहोर वाला बेल्ट वो आपके रंडजी सिंग के पास चला गया और नीचे वाला जो बेल्ट था वो अंग्रेजो के पास आ गया सतलज नदी को सीमा माना गया, आगे दोस्तों मौरे समराट बिंदुसार किस धर्म के अनुवाई थें, तो जो बिंदुसार थें दोस्तों ये आजीवक संपरदाय के अनुवाई थें, मक्हिलाल गोसाल इसके हेड थें, ठीक है, आगे बहुत संग में भिक्छुडी के इस्त्रियों भी रह सकती हैं, और आगे देखे करा बुद्ध का किस की सिकों पर अंकन हुआ है, तो याद रखे दोस्तों कनिस्क जो था न कनिस्क, कुछान वन्स का बहुत फिमस सा सकता, और मिनांडर इसे को खा जाता था, तो याद रखे कि कनिस्क के सिकों पर इस्तियां भी बननी सुर्वी हुई, तो राइट एंसर क्या हो जाएगा, कनिस्क, ओके चली आगे देखते हैं, नेक्ट करा रहा है दोस्तों कि किसने एक तरफ से संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के भी निर्गत किये थे, संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के भी निर्गत किये थे, तो गजनवी जो था दोस्तों, यहाँ पर राइट एंसर है, और मुझे पता है कि ज़्यादा तर लोग यहाँ पर कन्फ्यूज होंगे, बट वो लोग याद करें कि मैंने इस वीज़ आपको पढ़ाया हूँ, ठीक है, मुहमत का वह सुल्तान जो दान डक्षिला के बारे में काफी ध्यान रखता था, और इसके लिए उसने एक विभाग, यानि दिवान एक खैरात, दान विभाग भी बना कर रखा था, उसका नाम बताना आपको तो फिरोज सा तुगलग, ठीक है, इसने दान विभाग बनाया, इसने मंगोलों से हुई लडाई में मंगोल सेनाओं का सेनापती कौन था, ठीक है, आपको बताना है मंगोल सेनाओं का सेनापती कौन था, स्वारी, मंगोल सेनाओं का सेनापती कौन था, तो याद रखे दोस्तों कादिर खान था, कौन था, कादर खान था, ठीक है, कादिर खान या बहुत इंपोर्टेंट ये भी है हलांकि मलुक काफूर था वो अलाव दिंग खिल जी का था लेकिन बाद में का आगे कर रहा कि किस ने 40 तूर्की सर्दानों को लेकर कि तूर्का ने चिहल गानी या चालीसा का गठन किया था उसका नाम बताना आपको तो चालीसा का गठ आज धार करने वाला पहला व्यक्ति कौन था यही इल्ट उत्मिस था आगे देखे कर रहा यक अस्पा यानी एक घोड़े वाला जो सैनिक होता था उसको एक एक अस्पा बोलते थे और जिसने सैनिकों के पास दो घोड़े होते थे उनको दो अस्पा बोलते थे कर यह हिंदुस्तानी सहली के जन्वदाता किसे कहा जाता है तो आमीर खुसरों को माना जाता है दोस्तों सभा के हिंदी या हिंदुस्तानी सहली के जन्वदाता आगे किस युद्ध को बिजनगर सामराज के सांदार युक का अंत माना जाता है तो याद रखें दोसों ताली कोटा क का युद्ध जो हुआ था इसको राच्छस तंगडी का युद्ध भी का जाता है ठीक है और ये बिजयनेगर सामराज के सांदार युक का अंतमाना जाता है ताली कोटा का युद्ध आगे किसने बीजापूर में इस्तित गोल गुंबज का निर्मार किया जो कि विश्व का दूसरा बड़ा गुंबज है और अपने मर स्तावी गैलरी के लिए प्रसीद है तो इसको बनवाया किसने था दोस्तों इसको बनवाया था मुहम्मद आदिल साने बीजापूर में गोल गुंबज का निर्मार करवाया था आगे है बिठल स्वामी का मंदिर किस देवता को स समरपी था है बिठल स्वामी का मंदिर ये भी काफी असान गोश्ट है ने बहुत ज्यादा कठी नहीं है आगे माता ही हिंडोला महल कहा है यह अपने आप में थोड़ा सा अच्छा है तो याद रखे दोस्तों यह मालवा में इस्तित है हिंडोला महल ठीक है मालवा का पठा से नहीं उड़ी सा कर रहा हूं यार क्या वो उज्याइन के पास से गुजरती है जहां पर महा कालेस्वर जी का ज्योती लिंग है ठीक है तो छिपरा आगे देखे करा कृष्ण देव राय की किस रदेव राय किस मुगल सासक के समकाली थे भाई बाबर के समकाली थे बाबर ने अपनी बाबा नामा में इनके नाम का भी उल्लेक किया है ठीक है आगे देखे महमूद बेगड़ा किस राज का प्रसीद सुल्तान था गुजरात का था कहा पर था गुजरात का प्रसीद सुल्तान था महमूद बेगड़ा ठीक है पढ़ाया हूं आपको हिस्ट्री में आगे कस्मीर के प्रसिदसा सक जेनुलाबदीन वही जो जिसको कस्मीर का अकबर कहा जाता था ने महाभारत रजत तरंगडी राज तरंगणी आदी संस्क्रित गंतों का अनुबाद किस भासा में करवाया है तो जाहिश सी बात है और उसके आँ जो भासा चलती तो उसके अधीना मसजिद ये बंगाल में दोस्तों अभी हाली में किसी एकशामे कोषन पूछा था अधीना मसजिद कहा पर इस्तित है तो याद रखिए बंगाल में इस्तित है अधीना मसजिद अगे है इतालवी यात्री निकोल दकॉंटी जो कि 1420 से 1421 में बीजनगर समराड के सा संकाल में किसके साथ संकाल में बीजनेगर की यात्रा किया था ये बहुत अच्छा कोच नो दोस्तो ये देवराय प्रथम के समय में आया था गज बेटकर इन्हीं को कहा जाता था ना देवराय प्रथम कोई बोला जाता था गज बेटकर ठीक है एक वाट चेक कर लिजेगा आ किया गया है आगे है मालवा के किस सासक के सासंकाल में मालवा राज का विल है अकबर द्वारा मुगल सामराज में कर लिया गया उसमें मालवा का सासक कौन था तो कौन था दोस्तों बाज बहादूर था पुरी कहानी बनाया उन्हों बाज बहादूर रूपमति वाली कहानी ठ लिए आगे देखते हैं कर आप बीजयनगर का अपने अस्थापना से ले करके पतन तक किस राजे के सा संघर चलता रहा किसका बीजयनगर सामराज का वही जो हमपी के पास है तो उनका लड़ाई चलता था बहमनी राजे से किसके चलता था बहमनी सूरू से लेकर आखरी तक बहमनी राज से लड़ाई चलती ही थी आगे बीजयनगर सामराज के अस्थापना किस सदी में हुई थी तो दोस्तो चोधामी सदी मुई थी तो कि 1336 में हरियरो बुक्का ने किया था अस्थापना तो 1336 मतलब क्या हो गया आपकी 14 सदी हो गई ठीक है और आज के लिए हिस् तो याद रखे ओली कुटूपसा चार मिनला का निमाला किसे ने करवाया था ओली कुटूपसा ने कराया था यहां राइट एंसर हो जाएगा बी वाला चलिए आगे देखते हैं चलिए रेडी हो जाए भुकॉल के लिए तो भुकॉल का पहला कोश्चन दे रहा है दोस्तो बिसota का सबसे बड़ा प्रायदी माना जाता प्रायदी में धोड़ा मना जाता आगे 9 से कौन खार दररा पीर पंजाल प्रायदी आगे कर रहा है निमनमी से कौन से दर्रे के सहारे जवाहर सुरंग निर्मित की गई है ठीक है तो याद रखे दोस्तों ये बनिहाल दर्रा जवाहर सुरंग किसे संब्दित है बनिहाल दर्रे में बनाई गई है जवाहर सुरंग ठीक है बनिहाल दर्रे में आगे है निमनमी से कौन सा दर्रा नंदा देवी जयो मंडल अरची छेतर के अंदर इस्थित है ठीक है आपको बताना है तो याद रखे दोस्तों जो नीती दर्रा और माना दर्रा है जहां पर नीती है उसे के ठीक पास में माना दर्रा भी है माना दर्रा उत्तरा खंड यह जो है नंदा देवी जो है मंडल के पास इस्थित है बाकी रोहतांग वाला तो हिमाचल में चले जाएंगे आगे है दोस्तों ठीक है नातुला कहाँ पर उसिक्किम में चला जाएगा तो यह नहीं होगा तो माना दर्रा यह राइट एंस रो जा सिरनगर से जोड़ने वाला दर्रा कौन से है तो जो जीला को जोड़ता है तही झोड़ता है लह से जिला को अरे राजानी यह सिमा बैर लो तो गेल दोस्तों सिरनगर से से हुई है यह थोड़ा सा आप याद रखेगा यहां लेटी नुटिमल लग मत चलेगा है पर राइट एंसर क्या होगा एसीरियन भासा के आसू सब्द से यह बहुत अच्छा क्वेशन है अगर आज एक्जाम में तो गल्ती तो करेंगे बहुत सारी लोग एसीया महादेश का सरवाधिक सुस्क अस्थल कौन सा है सबसे ज़्यादा सुस्क अस्थल तो यह आपका अधन है क्या है अधन अधन कहां पढ़ता है दोस्तो यह अमन में पढ़ता है यह अमन में यह सबसे सुस्क अस्थल माना जाता है पूरे के पूरे एसीया का ठीक है सिर्फ एसीया ही ले समूह है लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा द्वीप पूछ रहा है तो याद रखे बोर्नियों द्यूब जो दोस्तों यह सबसे बड़ा है एसिया का आगे है एसिया और यूरोप महाद्वीप में इस्तित देश कौन से हैं ठीक है उस देश का नाम बताना है करा यूक्रेन और तो याद रखे दोस्तों रूस और तूर्की जो दोस्तों यह आपके एसिया और यूरोप महाद्व में इस्तित देस के नाम जोरह का आगे एसिया में सबसे बड़ा मासाला उत्पादक है अगरा दे रहा है कि केरल आचा ये कोशन जो दे रहा है दोस्तों ये बिल्कुल सही है भारत एक बाद जो बंगला देसका नंबर आता है करा कौन सा कतन सही नहीं मतलब गलत कौन सा है अचा आगे देखे करा केवल भारत में काली मेर्स का स 50% जो एक्सपोर्ट करता है तो यह पर इसी वाला गलत है आगे कि भानकी टाप पसल से संबध्रप का नाम है भाल पनकी टाप अधोकर इससे संबध्रप केला से सुमेलित नहीं है करहा वीटी कल्चर अंगुर उत्पादवं को बोलते हैं पीसी कल्चर परजनन पालंप समच्छण लृष मचली भेधन को हार्टी कल्चर के वर घर पर प्रियोजेंग कि सब्सक्राइब के अधियुक्त समिद्धा आधे नहीं का देवाल सब LAUGHTER और इदिफोलो जी क्या है बताई यह यह जो यह पता करता है कि कैसे पवदह यह जी आधी पर मिटिका प्रभाव पलता है उसको बोला जाता है इडे फोलो जी ठीक है इससे समधनी तभी PCS में क्वेश्चन भी आया था आगे है निवनेम से वह कौन सा कथन सही नहीं है मतलब कौन सा गलत है ये बता दीजी ठीक है पहला करा कि जलोर मिट्टी भारत के सबसे बड़े हिस्से को कवर करती है दूसरा देरा कि काली मिट्टी पर्षि मंगाल, सिक्किम, बिहार और नगलाइन के चैतरों में मुख्य रूप से पाय जाती है तीसरा देरा कि काली मिट्टी कपास के उतपादियं के लिए बहुत उपयोगी है चौता है जलोर मिट्टी, धान, गियेंों और गन्येक उतपादियं के लिए बहुत आगे है अजोला क्या है अजोला बताइए तो अजोला एक तरह का घास होता है अजोला क्या है एक तरह का घास की एक प्रजाती है अजोला ठीक है आगे निमने में से वो कौन सा देश है जो चावल का सरवाधिक उतपादन करता है तो चावल के मामले में दोस्तों चीन का तो दोस्तों आम का सबसी ज़्यादा उत्पादन होता है भारत में आम का सबसी ज़्यादा उत्पादन होता है ठीक है चलिए और कोशन देखते हैं चलिए अगला बताई दोस्तों करें दक्षिड एसिया का सबसे घहना बसा देश कौन सा है तो याद रखें दोस्तों अब आप करोगे यहाँ पर बंगला देश नहीं बसे ही पर गलती कर दोगे दोस्तों माल दिव जो दोस्तों माल दिव दक्षिड एसिया का सबसे घहना बसा देश है माल दिव ठ आगे है कोरल रीफ या जिवास पट्टी कहां पाई जाती है ठीक है तो याद रखे दोस्तों यह कहां पाई जाती है तो यह करक और मकर देखा के जो बीच का जो तटी शेत्र है वहां पर ज्यादा तर देखा जाता है कोरल रीफ या जिवास पट्टी और ज्यादा तर यह कि बाग पर योजना 21 राज में इस्थीत दोस्तों तो यह आपके पसी मंगाल में इस्थीत दोस्तों बाग पर योजना अब देखिए सब इतनी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है कि अगर आप इसको एक बार देख लेंगे तो याद रहेगा जिंदगी भर ठीक है और नहीं द गोबी मरुस्थल किजो देश में इस्तित है तो यह आपको बताना दोस्तों गोबी का अपर से मंगोलिया में converge & गोबी से मंगोलिय आद रखना आगे कौन सा युगम सुमेली तो नहीं है गलत है यह बताना है अर्जेंटीना महिंत आयर्श वाठीन है गलत है आपका ठीक है बाकी जो है तीनों वो सही दे रहा है ठीक है अचा आगे देखे करा सोर परिवार के संदर में निमिंच्ट सही है कौन सा सही कर बताना करा सोर परिवार के सभी गरहों में पृतिवी सगंतम है दूसरा है पृतिवी के संगठन में मुख्य तत तो सिलिका है तीसरा है सूरी में सौर परिवार के द्रवमान का क्रमसा पच्छतर प्रसत अंतर्विष्ट है सूरी का बास प्रिथवी के ब्यास का 190 गुना है तो यहां पर पूछ रहा कौन सा कथन सही है तो पहली बाद तो तीन गलत है ठीक एक ही क अगे देखे कर आप प्रकास की गती से जाने पर चंद्रमा पर लगभग कितने समय पर पहुचा जा सकता है कहां पर दोस्तों यह चंद्रमा पर भेजने की बात कर रहा है तो याद रहे खे, खाली 13 सेकेंड लगेगा दोस्तों आपको छंद्रमा पर जाने पर अगर आप जा रहे हो प्रकास की गती से हो मिस्थित है तो लक्षी दीब जो दोस्तों यह आपके अरब सागर वाली मिस्थित है ठीक अरब सागर मिस्थित है तो यहां पर क्या हो जाएगा अरब सागर अगला दोस्तों हिमालय के किस भाग में करेवा पाए जाते हैं तो याद रखे कस्मीर हिमालय जहां पर है दोस्तो कौन अंडमान दीपसमू को निकोबार दीपसमू से अलग करता है ठीक है उस जगा का नाम बताना है तो आपका 10 दिगरी जो चैनल है वो अलग करता है अंडमान दीपसमू को निकोबार से अगला है किस परवस्त रेडी में दोद्दा बेटा चोटी इस्थित है ठीक है तो उ नील गिरी परवस्टरी जो दोस्तों तमिल नाड में उसकी सबसे उची चोटी का नाम है दोद्धा बेटा ये धक्षिल भारत की दूसरी सबसे उची चोटी क्योंकि पहले नमर पर अन्ना मलाई का नाम आता है अन्नाई मुरिष की सबसे उची चोटी है आगे देखें दोस्तों अच्छा कुछ गलत टिक कर दिया थे क्या चलिए समझ गया न आगे भारत में सबसे बड़ी नदी द्रोडी निमने में से किस नदी की है सबसे बड़ी नदी द्रोडी किस नदी की है तो सबसे बड़ी यार गंगा की है गंगा रिवर सिस्टम सबसे बड़ा रिवर सिस्टम है आगे निवन में से किस नदी को पंचनद में सामिल नहीं किया गया जाता है उस नदी का नाम बताना है तो दोस्तों सिंदु नदी को पंचनद में सामिल नहीं किया जाता है बाकी च जली भाग को क्या कहते हैं तो उसी को नाम दिया जता है जल संधी क्या नाम देते हैं उसी को जल संधी नाम दिया जता है असने पाक जल संधी ठीक है और आज के लिए घ्याफिक का आखरी question कि बिसु का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है तो याद रखे के दूस्तो आपका जो इन्डोनेशिया दीप समों है यह विस्टो का सबसे बड़ा डीप समों है दीप समों काली दीप पूस्ता तो आपका Greenland उतर होता उतर क्या होता Greenland चलो लगे हाओ अब हम लोग थोड़ा सा क्या कर लेते हैं, पॉलिटी के कोश्चन भी कर लेते हैं, ठीक है, चलिए दिस्तों बताइए, और पॉलिटी से समझनी कोश्चन में बता रहे हैं कि लोग सभा में केंद्र सासित प्रदिसों के प्रतनिधी चूने जाते हैं, कि इस तरीके से चूने उपराश्पती का पद रिक्त हो जाए, तो उसका कारिभार कौन समालता है, तो भाई उपराश्पती समालेगा, हाँ उपराश्पती नहीं रहता है, यादि तब जाके भारत के मुखे नाधिस का नंबर आता है, आगे है संबिधान के अंतरगत बंदी प्रत्यक्षी करण जिसको बारे में बताया गया, अनुच्षेद 32 में बताया गया दोस्तों, पांच रिट के बारे में उसमें से एक रिट का नाम बंदी प्रत्यक्षी करण भी है, कर अब बंदी प्रत्यक्षी कर समादेश जारी करने का अधिकार किसमें नहीत है, तो दोस्तों, चाहे उच् आपका हाई कोर्ट है चाए आपका सुप्रीम कोर्ट मतलब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इस दोनों के पास अधिकार है कि अनुछे 32 से सम्मंदित जो है रीट जारी कर सकते हैं आगे है भासा याधार पर गठित भारत का पत्थम राज ये कौन सा था तो ये आपका पूरी को सामिल करने की बात चल रही है आगे है भारती सम्मिधान का सुरूप कि प्रकार का है तो दोस्तों अगर इसके सुरूप की बात करें तो ये संगरचना में तो संगात्मक रेकिन भावना में कैसा है एकात्मक सुरूप का है संगरचना में संगात्मक और भावना मे एकात्मत्तुराई टंसरो जगासी वाला आगे है मंत्री मंदल में सरोच अस्थान पर कौन होता है तो जो मंत्री मंदल होता है इसमें सबसे हाइस पोजिशन की स्की होती है पीम की होती है प्रधान मंत्री की प्राइम मिनिश्टर की आगे हैं मंत्री परसद में निकिवसे इवर सामिल नहीं रहता है तो कैश्य मंत्रि उप मंत्रि निर्वाषन्ची स्चिरो को असपर्ष करती है यह तो बड़ा गजब का question दे दिया दोस्तों तो नागोर याद रखेगा नागोर राजस्थान में पड़ता है यह आपकी नौ संसदी निर्वाचन छेत्रों को असपस करती इसकी सीमा ठीक है आगे दोस्तों राजसभा के एक तिहाई सदर से प्रतिक कितने वर्स पस्चात सिवानिवित होते हैं तो हर दूसरे साल दोस्तों यह सिवानिवित होते हैं जो राजसभा में होते हैं हर दूसरे वी रामा स्वामी के विरुद्धा अलंकी क्या हो गया, तब फेल हो गया था, ठीक है आगे देखे कर, राश्पती सम्मिधान के किस अनुछेत के अंतरगत, भारत के मुख्य नाइदिस के समक्छ सपत ग्रहाण करता है, तो सपत ग्रहन करता है अनुच्छे साठ के अंतरगत कितना अनुच्छे साठ आगे किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संसोधन का अधिकार दे दिया था तो केशवानान भारती वाद विवाद था जिसमें जो है संसद को मौलिक अधिकारों में संसोधन का अधिकार मि बखा गया था आगे है राश्पती राज्यों के राज्यपाल सरोच न्याले तथा उच्छ न्याले के न्याय धिसो संसद राज्य विधान मंडलों के दिखा रही हों भारत के नियंतर के ओं महालेखा परिचक आदिके वेतन के संबन्द में प्रावधान समिधान की किस दोस्तों सपत के बारें बताए ठीक है तो याद रखे दूसरी अंसूची यहां पर राइट अंसर हो जाएगा और सारी अंसूची के बारें आपको रटा चुका हो आगे है निम्लिकित मेंसे कौन सा कथन सही है ठीक है जल्डी से बता दीजे करा भारत का संमिधान में भार सभी हो जाएगा आगे उप राश्पती को उसके पद से किस प्रकार हटाया जा सकता है तो दोस्तों क्योंकि राजसभा में बैठता है तो इसलिए राजसभा में साधार और बहुमत अगर पालित हो जाए तो फिर आप जो है उसकी स्विकर्टी करने के लिए लोग सभा पहु कर और आगे है भारत का सम्मिधान हिंदी को क्या गोसित करता है तो राज भासा गोसित करता है वो जो है हिंदी को संग की राज भासा गोसित करता है और इसके लिए जो अनुच्छे 343 है वो इसके लिए तयार किया गया है तो राज भासा गोसित करता है और आज के लिए आप दोस्तों आज के लिए इतना ही काफी है और इसको आप लोग अच्छे से कवर कर लिजेगा और उमीद करता हूँ जो भी कुछ आपको पढ़ाया जाता ना इसको आप एक लूप पर प्रैक्टिस जरूर किया करिए ठीक क्वेशन देखते रहेंगे देखते रहेंगे तो फाय करेगा भाई शेयर करने का काम भी तो आप ही का है ना क्योंकि आगर आप शेयर करेंगे तो इससे क्या होगा कि ज्यादा लोग देख पाएंगे ठीक है तो आप शेयर जरू से करिए साथ ही साथ दोस्तों अगर किसी भी तरह का एडवर्टिजमेंट आता है तो फिर से मैं आप से निविधन करता हूँ कि आप उसको इसकीप मत करिएगा हाँ जुड़कर निविधन करता हूं मेरे भाई प्लीज इसकीप मत करिएगा और आपका कोई वाटसब गुरूप हो गय रहा है तो वहाँ पर आप सेयर कर दिजे वीडियो को ताकि जादा फे जादा भाई बंदू इसको देख पाए थेंक्यू थेंक्यू सो मच